दशकों से लाखों एशियाई यातरी जिस पार्टी को अपने बकेट लिस्ट में रखकर चलते हैं, क्या आप भी ऐसी ही धमाकेदार पार्टी में जाने हैं की इच्छा रखते हैं, सो तो आप पिलकुल सही जगह आए हैं, आज हम आपको बताने जा रहे हैं थाइलेंड की व जानकारी को फंगान, को फंगन में होने वाली दीदे फुल मून पार्टी के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं, चांदनी रात के नेचे, चांद का दीदार करते हुए पार्टी एंजॉय करना, फ़िकि आखिर किसे नहीं पसंद, लेकिन क्या आपको पता है, इस फेम पार्टी का हिस्सा बन गया, लोग इस से जुड़ते गए और इसका आनंद लेते गए, इसी तरह इंवेंशन हुआ, वाद ग्रेट फूल मून पार्टी का, को फंगन की नाइट पार्टी इतनी इंटरेस्टिंग होती है, कि अगर आप यहां नहीं आए, तो आपने अपनी Ski US Dollar का टिकेट लेना होगा, जो कि आपको पार्टी बीच तक जाने वाली गलियों में ही मिल जाएगा, टिकेट के साथ एंट्री प्रूफ के रूप में आपको रिस्ट बैंड मिलता है, इसके बावजूद अगर आप पूरी रात समुदरी तट पर ही रुखने का सोच रह हैं, तो आपको टिकेट या रिस्ट बैंड की जरूरत नहीं होती, लेकिन अगर आपको बीच में पार्टी छोड़ कर बाहर जाना है, तो आपको टिकेट लेना ही पड़ेगा, कभी-कभी कुछ बुद्धिस्ट त्योहारों के कारण इस फुल मून पार्टी की शेडियूल होता है, दिसंबर से अप्रेल के बीच, विशेशकर, दिसंबर के महीने में, ये द्वीप काफी ज्यादा हाइलाइट होने के साथ अपने पीक पॉइंट पर होता है, यदि आप थाइलेंड में फुल मून पार्टी के लिए जा रहे हो, तो कुछ प्रिकॉशन आपको ध्य में रखनी पड़ेगी, जैसे की भले ही आप पूरे थाइलेंड में नंगे पैर घुमें, लेकिन फुल मून पार्टी में आपको फ्लिप-फ्लॉप्स पहन कर ही जाना है, ऐसा इसलिए कि पार्टी के समय बीच पर बहुत ज्यादा कच्रा हो जाता है, ऐसे में बेयर इसलिए बेड पर जाने से पहले आप ये कनफर्म करें कि आपने पैंट्स को अच्छे से ढोकर निकाल लिया है, ना नहीं तो होटल इस पर आप से जुर्माना वसूल कर सकता है, कोह फंगन की पार्टी में जाते समय ये सुनिश्चित करना जरूरी है कि आपकी ट्रैवलिं सेफ और कनफर्टेबल हो, इसके लिए आप अपनी ट्रैवल एजेंसी से बात कर कि पहले से ही अपने लिए टैक्सी बुक करवा सकते हैं, या फिर आप द्वीब की और जाने वाली सड़कों पर ग्रुप आफ, टैक्सी में से भी टैक्सी बुक करवा सकते हैं, जिसका किराया लगभग 100 बाठ, यानि की 3 US डॉलर होगा इसके अलावा आप हाड रिन से स्कूटर भी किराय पर ले सकते हैं, लेकिन यह on passion थोड़ा complicated और खतरनाक साबित हो सकता है क्योंकि full moon party की भीड होने के कारण वहाँ पर accident होने के chances अधिक होते हैं, साथ ही स्कूटर को पार्क करने में समस्या भी आ सकती है इसलिए to plan करते समय ये ensure करें कि आप पहले से ही अपनी travel agency से contact करके advance ticket और transportation book करवा ले सबसे पहले एक महीने पहले ही आने वाली the full moon night party का plan बना लीजिए ऐसा इसलिए क्योंकि उस island पर कोई भी airport नहीं है और वहाँ तक जाने के लिए आपको ferry का इस्तिमाल करना पड़ता है जो की daily basis पर सूरत थानी से निकलती है इसके अलावा आप कोह समूई और कोह ताओ जैसे island के थ्रू भी कोह फंगन जा सकते हैं अगर आप extra high traveling fees से बचना चाहते हैं तो पहले से ही अपने traveling agent से बात करके advance ticket book करवा लीजिए इन में बहुत सी company fund से 600 बाट में रात भर बसें चलाती है जो की सीधे आपको party के venue याने की hardrin beach, burn thai, कोह फंगन, Thailand पहुँचा देगी किसी भी तरह की और असुविधा और असम्मजस वाली स्थिती से बचने के लिए आप पहले से ही अपनी विश्वसनिय travel agency से बात करके पूरा tour plan कर लीजिए और ticket book करवा लीजिए इस से आपको किसी भी तरह की दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा तो ये थी details कोह फंगन की The Great Full Moon Party के बारे में इसी प्रकार की अन्य जानकारी पाने के लिए notification bell को प्रेस करें और चैनल को like, subscribe और share करें